नमस्कार आप देख रहे हैं GBN 24 News और मैं हूँ आपके साथ सपना ठाकर कारिवाही के आस में बैठी मा की गोद में मासूम बेटी की सांसे थम गई हैं मासूम की मौत के बार पुलिस कर्मियों ने मानवता को दरकिनार कर कारिवाही करने के बजाए फटकार कर्थाने से बगा दिया गोद में बेटी का शव लेकर S.P. कारले पहुंचे परिजनों ने पुलिस के अमानविय विवार की शिकायत कर नियाय की गोहार लगाई पाली थाना शेत्र के ग्राम लखमापुर निवासी पुश्पा ने बताया कि जेट किशन पाल से विवाद चल रहा है 6 जुलाई को उसकी एक माह की बेटी आशिकी की तबियत खराब हो गई थी उसी दिन सुबह व पती रामदेव के साथ बेटी की दवाले ने पाली कजबा आ रही थी इसी दोरान गाउं के बाहर जिट ने अपनी पतनी और बेटों के साथ मिलकर लाठी डंडों से हमला कर दिया था हमलावरों ने उसकी गोच से छीन कर बेटी को भी फैक दिया था इससे महिला उसका पती और बेटी गंभी रूप से घायल हो गई थी पती ने थाने में तहरीर दी थी लेकिन पुलिस ने कोई संतोज जनकारेवाही नहीं की थी उसने बताया कि मंगलवार को पुलिस ने उसे थाने बुलाया था सुबह नौ बजे देवर महिंदर के साथ बेटी को लेकर थाने पहुंची जहांपर साड़े दस बजे तक किसी ने उसकी फर्याद नहीं सुनी इसी बीच तबियत बिगड़ने से थाने में ही बेटी ने दम तोड़ दिया बेटी की मौत के बाद पुलिस कर्मियों से मदद की गोहार लगाई आरोप है की थाने में मौझूद किसी भी पुलिस कर्मी ने उसकी एक न सुनी उल्टा फटकार लगा कर भगा दिया हो जाने की बात कही सिपाईयों को बेज कर दिखवाया तो बच्चा अम्रत हो गया था कुष्वाय था कुष्वाय बच्ची है कर दो घरख्बा लेया हमय चले अमय बच्चा के लिख मंदित गम हाये कई कई सहरेक Poland हो तकका मार्लिंभी नाई था शाउ मारी बगले माट्र ही जानते हैं पानी मामाई खाइची लिगाई फिर थती धानू की जो आवरत थी इतने बचाव बच्चिल्लाने त्यावर लोग आईगे पानी मुआ तो ज्याने नाई पाई अब उन्हें बचाव जेजा फिरी चार चाज लोग इनने हमाई मारो अब झाल